जैशी कृष्ण दोस्तो पियसना फैमिली में आपका स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम बहुत ही सटीक लक्षनों की जानकारी देने वाले हैं जिससे कि आप एक अंदाजा जरूर लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा या लड़क करने लगती है तो दोस्तो आज हम आपको कुछ ऐसे सटीक लक्षन बताने वाले हैं जिससे कि आप 99% अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली यह संतान एक लड़का होगा या लड़की होगी उसकी जानकारी देने से पहरे दोस्तो अगर अभी तक आपने मेरा चलन स सब्सक्राइब निकर रखा तो सब्सक्राइब जरू कर ले वगले वैल आइकन को दबा दे जिससे मेरी आने वाली सभी लेटस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुश सके सबसे पहले लक्षन की बात करें तो दोस्तों अगर शुआती दिनों में अगर आपको morning sickness बिल्कुल भी नहीं हुई है यानि आपका जी खराब नहीं हुआ आपको उल्टिया नहीं हुई है या बहुत कम उल्टिया हुई है तो यह लक्षन बेवी बॉय होने का माना जाता है वही पर आगर आपको बहुत ज़्यादा उल्टिया हुई है बहुत सिर्कल सोते हैं या पहले नहीं थे अब डाक सर्कल बन गए है आपके चहरे के नीचे मतलब आपको जो सकीन वो काली दिखाई दिखाई दे रही है तो यहाँ लग्षन भी बेबी बॉई होने का माना जाता है वहीं पर आपकी जो सकीन बहुत ज़्यादा ग्लौ कर रही है पह एक तरह आपको राइट की तरफ महसूस होती है और नाभी के निचले वाले हिस्से में महसूस होती है तो यह है लक्षन बेबी बॉय होने का माना जाता है वहीं पर अगर आपको बहुत जल्दी मतला अपने बच्चे की मुवमेंट फील हुई है उसकी जो मुवमेंट है जाता है वहीं पर अगर आपके हाथ पैर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए है आपकी हतेलिया बहुत मुलाए मैं सुन्दर हो गई है तो यह लक्षन देखे बेबी गरल होने का माना जाता है अगला लक्षन बहुत ही सर्टीक लक्षन है दोस्तों अगर गरवती महिला को बहुत ज़्यादा नीद आती है आलस आता है और उसको देखे लेफ्ट करवट से सोना अच्छा लगता है तो यह लक्षन बेबी गरल होने का माना जाता है वहीं पर अगर आपको नीद बहुत कम आती है आप बहुत ज़्यादा एक्टिव फिल करते हैं कोई भी काम करने मे आपको आलस नहीं आता है और आपको राइट करवट से सोना अच्छा लगता है तो यह लक्षन बेबी बॉइ होने का माना जाता है क्योंकि हमारे शासनों में भी बताया गया है कि जो लड़का है वो हमेशा राइट की तरफ रहता है यानि दाई तरफ रहता है और लड़क बेबी बॉय होने का माना जाता है अगला लक्षन बहुत ही सटीक लक्षन है दोस्तों अगर गर्वती महिला को देखे साथवे आठवे महिने में अपना पेट बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है आपको अपना पेट बहुत ज़्यादा कड़क मतलब प्राब्लम हो रही है उठने बैठने में आपको दिक्कत हो रही है अगर आप कोई भी काम करते हैं तो आपको बैक पेन होने लगता है आपकी कमर फटने लगती है तो यह लक्षन देखे बेबी बॉय होने का माना जाता है वही पर दोस्तों अगर आपको देखे अपना पे लक्षन भी बहुत ही सटीक लक्षन है दोस्तों अगर आपको देखे बहुत ज़्यादा यूरीन की प्रॉब्लम हो रही है यानि यूरीन पास करने में आपको दिक्कत हो रही है अगर आपको साथवे आट महिने से ये प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ गई है तो ये लक् भी बहुत ज़दा डाक है आपकी जो ब्रेस्ट है उसका कलर भी बहुत ज़दा डाक हो गया है तो ये लक्षन देखे बेबी बॉई होने का माना जाता है वहीं पर अगर आपकी जो नाभी है मतलब उसका कलर चेंज नहीं हुआ है आपकी निपल का भी कलर अगर चेंज नहीं हुआ है तो यह है लक्षन बेबी गरल होने का माना जाता है दोस्तों गर्वती महिला को अगर अधिक तर अपने मतलब रीट की हड़ी में दर्द रता है बैक पेन की प्रावलम रहती है कुले में दर्द रहता है तो यह है लक्षन बेबी बॉय होने का माना जाता है अगला ल गर्वती महिला को जादा चटपटी तीखी चीजे अच्छी लगती है तो यह लक्षन बेबी गरल होने का माना जाता है अगला लक्षन बहुती सटीक लक्षन है दोस्तों अगर गर्वती महिला को अपने सपने में मेल से समधनी चीजे दिखाई देती है फल दिखाई देती ह या अपने सपने में कोई लड़का मतलब छोटा बच्चा दिखाई देता है बेबी बॉय दिखाई देता है तो यह लक्षन देखे बेबी बॉय होने का माना जाता है वहीं पर अगर गरवती महिला को अपने सपने में बेबी गरल दिखाई देती है या लड़की दिखाई द पहले के Μकाबले तो यह लख्शन बेवी बॉइ होने माना जदा है वहीपर अगर आपको अपने बालों में मतलब पहले से ज़्यादा रूखे बेजान अगर आपके बाल ज़्यादा जढ़ने लग गये हैं तो यह है लक्षन देखे बेबी गर्ल होने का माना जाता है दोस्तों यह काफी सारे हमने आपको लक्षन बताए हैं जिससे कि आप अंदाजर लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा या लड़की होगी दोस्तों यह वीडियो बनाने का केवल इतना ही मतलब मकसद है आपकी जग्यासा को दूर करना तो इस वीडियो को गलत तरीके से ना ले और कोई भी लक्षन 100% नहीं होता है दोस्त